एक बहुत महत्पूर्ण घोष्णा मैं अरविंद केजरिवाल जी की तरफ से आमादमी पार्टी की तरफ से उत्तर प्रदेश के आम डोगों के लिए कर रहा हूँ हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश का एक एक आदमी महेंगे बिजली पिलों से बहुत दुखी है पिछले कुछ दिनों में उत्तर प्रदेश की जनता की तरफ से आमादमी पार्टी को बेहत प्यार और सम्मान मिल रहा है काफी समर्थन मिल रहा है और उसकी वजए है अरविंद केजरिवाल जी की गवर्नेंस अर्विन केजिणिवाल जी ने दिल्ली में जिस तरह Eнаком किया है और उसी में जिस तरह EMPLCra क्यों उत्तर प्रदेश के लोग इस बास से बहुत प्रभावित हैं कि देशकी राजधानी दिल्ली में आज लोगों को विजली के और जीरो आ रहे हैं आपके वोट की ताकत पर उत्तर प्रदेश में भी विजली के बिल जीरो हो सकते हैं। आने वाले विधान सवा चुनाव में आमाधी पार्टी को वोट दे कर आमाधी पार्टी की सरकार बनवाएं, केजरिवाल जी की पार्टी की सरकार बनवाएं और उसके बाद हमारी गारंटी है कि आम आधिर पार्टी की सरकार बनने के 24 घंटे के अंदर-अंदर 300 यूनिट तक के घरेलू विजली बिल जीरो हो जाएंगे, मुफ्त हो जाएंगे यानि के 300 यूनिट तक के घरेलू बिजली बिल जीरो आने लगेंगे 24 घंटे के अंदर अंदर ये वदस्ता कर दी जाएगी दूसरा उत्तर प्रदेश का किसान बहुत दुखी है उसकी फसल के दान तो योगी सरकार ने बढ़ाए रही लेकिन उसकी बिजली बहुत महेंगी कर दी योगी सरकार जी ने तो आज मैं आमाधी पार्टी की तरफ से केजरिवाल जी की तरफ से उत्तर प्रदेश के किसानों को भरोसा दिलाता हूँ कि आप सब मिलके आने वाले बिजली की कोई दाम नहीं देने पड़ेंगे उत्तर प्रदेश के हर एक किसान के लिए खेती के लिए बिजली के बिल जीरो आएंगे वो चाहे कितनी भी बिजली के पर जुम्त है यह दूसरी बड़ी बात है तीसरा उत्तर प्रदेश में सरकार ने बिजली इतनी महगी कर दी है कि लोगों से बिजली के दाम बिजली के बिल नहीं चुकाए जाए किसी के घर एक लाख का बिल आ रहा है, किसी के घर डेड़ लाख का बिल आ रहा है, दस हजार की तनका है विचारों की पांच हजार रुपे किसी तरह से कोई दुकान चला के कोई कमाता है, उनके बिजली के बिल एक एक डेड़ लाख रुपे आने लगे। अब सरकार कहती है कि या तो वो लोग बिजली के बिल भरे, नहीं तो सरकार उनको अपराधी मानेगी, या फिर वो लोग सुसाइट कर लिया। उत्तर प्रदेश में सेकड़ों ऐसे केश हैं जहां पर एक आम आदमी ने बिजली के महंगे महंगे दिल देखके सुसाइट कर लिया। अलिगड में एक किसान, मैंने या मीडिया में एक खबर देखी थी, राम जी, राम जी लाल, उनका गेड़ लाक का विजली के बिल आ गया, विजली का बिल नई भर सकते थे, उननो सुसाइट पर ही है, एटा में एक सत्तर साल की लड़की ने सुसाइट किया, और उसने सु अजी तरह के बहुत सारे लोक हमने बनारस में भी देखा कि बनारस में एक सामन्य काम करने वाले विक्ति ने शुसाइड इसलिए कर लिया क्योंकि उसे उसका बिल नहीं भरा जा रहा था और बिजली भाग उसको अपरादी करार दो रहा था, अशोक भाग दि मेरे इंटरनेप पर परिवार इसे हैं जिनके घरों में महंगे-महंगे बिजली के बिल योगी सरकार ने भैज रखें और योगी सरकार उनको अपराधी मान रही है योगी जी की सरकार उनको अपराधी मान रही है मैं उन लोगों को कहना चाहता हूँ कि घबराना मरत थोड़ा सा धहरे रखिए और आमाधी पार्टी का समर्थन करिए विधान सवा चुनाव में 6 महीने बाखी है से महीने बाद में आमाधी पार्टी की सरकार बनवाई है जितने लोगों के बकाया बिल है जो योगी सरकार की महंगी बिजली की वज़े से आपके उपर अपराधी बनके चड़े हुए हैं जो आपको अपराधी बना रहे हैं आमाद्मी पार्टी की सरकार बंते इन दिनों को फाड़ के फैक दीजेगा, सब के बकाया बिल माफ कर दिये जाएंगे, ये महंगी बिजली आपके घर में अगर आती है, और महंगे बिल अगर आपके घर में आते हैं, तो इसमें अपराधी आप नहीं है, अपराधी वो सरका है जो महेंगी महेंगी बिजली करके पैसा कमा रही है, वो पार्टी है जो बिजली महेंगी करके अपना चंदा जोटाती है, लोग अपराधी नहीं है इसमें, लोगों को अपराधी की तरह जीने की ज़रुत नहीं है, आमाद्मी पार्टी की सरकार जैसे हमने केजरी वाज जीरो करेंगे ये तीन बड़ी अनौस्मेंट और चोथी और सब से महत्कून चीज की केजरेवान जी ने सकते हैं एक पुरा जिशना धीs elseा क्वसी दिल्ली की एककाफ़ को जानते हैं कि 2015 से पहले दिल्ली के market inverter और जेनरेटर के छोटे जनरेटर चनेरेटर के भरेपड़े रहते थे लेकिन 2015 15 के बाद केजिरिवाल जी की महनत से सरकार की महनत से वो नजारा बदला है और अब दिल्ली में 24 घंटे बिजली उपलब्ध है दिल्ली के दोगों को लोग जनरेटर और इंवर्टर खरीदना भूल गए हैं बाजारों से इनवर्टर और जनरेटर गाइब हो गए हैं यही काम उत्तर प्रदेश में भी होगा खाली यह नहीं है कि 300 यूनिट किसानों के लिए विल्माफ नहीं है खाली 24 घंते उत्तर प्रदेश में बिजली मिल सकती है और चौबिस घंटे उत्रप्रदेश में बिजली मिलेगी अगर आमादवी पार्टी की सरकार बनवाई है चौबिस घंटे विजली के हमगारेंगी और मैं इसलिए कह रहा हूं सब जगे इसलिए जरूरी है क्योंकि दिल्ली में जहां इतने बुरे हालत थ दिल्ली में बिजली बनती नहीं उत्तर प्रदेश से बिजली खरीद के दिल्ली की सरकार देती है और राज्यों से खरीद के देती है वहां पर चौबिस घंटे बिजली आ सकती है तो उत्तर प्रदेश में तो बिजली का उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश में तो झारविस गंते बिझली में लगी तो मैं आप सब के समख्षर मेहत्मूर यही कह रहा हूं कि अर्विंक गेखेड़ जी अंप जंता के दर्ध को समझते हैं बढ़ी लिखे हैं, आाया टी हैं नहीं, आया टी से पास-ाउयť हैं इस बात को समझते हैं कि चीज़ें ठीक कैसे की जाती है इस बात को समझते हैं कि economy से लेके और technology तक कैसे चीज़ें solve की जाती है उनका ये मानना है कि 21 सदी के भारत में बिजली लगजरी नहीं है बुनियादी सुन्था है इकिस्मी सदी के भारत में जब हम digital इंडिया की बात करते हैं तो हम ये नहीं कह सकते कि बिजली के बद उन लोगों को उपलब्द होगी जिनकी जेम मोटा मोटा पैसा है बाकी लोगों को बिजली नहीं उपलब्द होगी 21 सदी के भारत में दिजिटल इंडिया की बात करते हैं, तो आदमी को अपना मोबाइल चार्ज करने से लेकर अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए जो बल्ब जलाना है, वो बिजली उपलब्द कराना, बुनियादी जरूत के लिए, बुनियादी जिन्दगी के लिए बिज यहाँ पर केजरिवाल जी की तरफ से एक बार फिर से उन चारों अनॉसमेंट को दोहरा देता हूँ, उसके बाद पतकार साथी, उसके बार संजे भाई अपनी बात रिखेंग और पतकार साथी अपनी बात कर सकते हैं, सवाल पूर सकते हैं, चारों अनॉसमेंट जो केजरि पार्टी की सरकार बनाई है, 24 घंटे के अंदर अंदर 300 यूनिट विजली उफ्तर प्रदेश के सभी घरेलू बुपताओं को में दोलेगे। दूसरा, सभी किसानों को, इर्रेस्पेक्टिव अपूँ, जिन लोगों के महंगे बिजली के बिल की वजय से लंबे-लंबे बकाया हो गए हैं और वो आप उधार लेके बिजली के बिल चुकाने पे मजबूर हैं या अपराधी के तरह जीने पे मजबूर है या सुसाइड कर करने पे मजबूर हैं उनसे कहरा हों कि घबराये मत आपके बिजली के पर आमाधी पाइटी की सरकार माफ करेगी वसामाधी पाइटी की सरकार बनवाई है और चौथा कि सिर्फ मुफ्त बिजली और पकाया माफ की बात नहीं है बात ये भी है कि उत्तर प्रदेश में 24 उसके बावजूद बाकी राजनों से खरीट के अगर 24 घंटे बिजली दिली जैसे राजमी में सकते हैं ये तो उत्तर प्रदेश में ता हंड़र परसंट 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 है ये ता सबी पत्रकार बंदूओं को निमश्कार आम आत्मी पार्टी की ओर से आज अर्विंद क केजरिवाल जी ने उत्तर प्रदेश की 24 करोण जंता को एक गारंटी दी है जो अपने आप में बहुत बड़ी गारंटी है गरीब के घर में रोसनी हो 300 यूनिट तक उसको बिजली प्री मिले आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के 24 घंटे के अंदर 300 यूनिट बिजली प् है आप से केजरिवाल जी कह रहे हैं केजरिवाल जी की गारंटी है मनीज से सौधिया जी ने उसका एलान किया वो 38 लाख लोग अपने बकाया बिल फाड़ कर फेट देंगे आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद सारे बकाया माफ किये जाएंगे ये उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ा सपना था कि लोगों को फ्री बिजली मिले 24 घंटे बिजली मिले और उनके उपर बकाय के नाम पर तहसील का डंडा ना चलाया जाए उनको जेल ना फिजा जाए उनको अपराग्यों जैसा बेखार न किया जाए मैं समझता हूँ ये वड़ी घोषना है जो मनीश्य सौधिया जी ने आज की है और कि इद्लीबाल जी की जो गारंटी होती है जो जो कहते हैं उसको करके दिखाते हैं उत्तर प्रदेश के लिए वादा जो उन्होंने किया है ये गारंटी जो उन्होंने की है सर्कार बनने क 24 घंटे के अंदर हम दोग इसको पूरा है